हेलो, आज मैं आपको बताऊंगा Theory of Bending के बारे में। Structural mechanics का एक टॉपिक है Theory of Bending। ठीक, इसमें मैं बेंडिंग, इसे बेंडिंग इक्वेशन भी बोलते हैं। तो ये टॉपिक हम आज कवर करेंगे इसमें। देखो बच्चों, प्योर बेंडिंग क्या चीज़ होती है। देखो प्योर बेंडिंग होती है, बेंडिंग आपको मैंने बता रखा है, बेंडिंग माने किसी भी बीम को मोड़ना। मतलब बेंडिंग किसके कारण आती है? बेंडिंग आती है हमारी मोमेंट के कारण। जब भी किसी बीम पर दोनों ओर से हम मोमेंट लगाएंगे तो उसमें क्या होगा, बेंडिंग अकर होगी। ठीक है, जैसे मान लो ये बीम है हमारे, यहाँ से एक मोमेंट ये लग रहा है क्लॉकवाइज और एक मोमेंट ये लग रहा है एंटी क्लॉकवाइज, तो ये कुछ इस तरह से बेंड हो जाएगी बीम। ठीक है, इसे ही, इसे बोल दूंगा मैं सैगिंग। और यदि ये मोमेंट अगर इसके जस्ट अपोजिट होते, अगर ये बीम ऐसे करके बेंड होती तो उसे क्या बोलता मैं, उसे बोलता मैं हॉगिंग। ठीक है, तो बेंडिंग तो ये चीज़ हुई। अब प्योर बेंडिंग क्या होगी? देखो कोई भी सेक्शन है बीम का, मान लो कोई भी बीम है, ठीक है, अगर उस बीम में किसी भी सेक्शन पर शियर फोर्स अगर जीरो है, ठीक है, और उस पर बेंडिंग अगर हो रही है, ठीक, किसी भी बीम में अगर शियर फोर्स जीरो है, किसी भी सेक्शन पर शियर फोर्स जीरो है और बेंडिंग हो रही है वहाँ, तो तब वो सेक्शन क्या कहलाएगा हमारा, तब वो सेक्शन हमारा कंसीडर होगा प्योर बेंडिंग में। ठीक है, हम जहाँ पे शियर फोर्स जीरो होगा उसे, उस, उस बेंडिंग को क्या कहते हैं हम, प्योर बेंडिंग। ठीक है, तो ये चीज़ होती है हमारी। ठीक, ओके, तो प्योर बेंडिंग में क्या होगा हमारा, बेंडिंग मोमेंट अकर होगा और शियर फोर्स वहाँ पर जीरो होगा। मान लो ये बीम है, ये है, ये बीम, ठीक है, ये मोमेंट लग रहा है इधर से, ठीक, और ये हमने सेक्शन काट रखा है एक्स डिस्टेंस पे, ठीक, तो यहाँ पे जो है, मैं यहाँ पे अगर इसका वर्टिकल फोर्स निकालूंगा, इसमें एफ वाई की वैल्यू अगर मैं निकालूंगा एफ वाई, तो यहाँ कोई फोर्स या कर नहीं हो रहा। मान लो ये इसका सिरा है, अगर मुझे इस, इस फोर्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, we x, यहाँ तो जीरो है ना ये, ठीक है, V x is equal to zero है, यहाँ पे जब कोई फोर्स ही नहीं है अपवर्ड फोर्स यहाँ इस बीम पे, तो मोमेंट मोमेंट लग रहे हैं, तो we x की वैल्यू कितनी होगी, जीरो। तो तभी मैं क्या, तभी ये चीज़ क्या होगी, तभी ये चीज़ होगी प्योर बेंडिंग। यहाँ पे शियर फोर्स जीरो है ना, तो यहाँ पे प्योर बेंडिंग होगी। और इसी को ही हम, इसी प्योर बेंडिंग को ही हम कहते हैं Theory of Bending, और इसे ही हम कह देते हैं बेंडिंग इक्वेशन। ठीक है, अब बेंडिंग इक्वेशन को हमें डिराइव करना पड़ता है। इसे डिराइव करने के लिए क्या हुआ, हमें कुछ अजम्पशंस लेनी पड़ेगी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये अजम्पशन। ठीक, इन अजम्पशंस में क्या होगा बच्चों, देखो पहली चीज़ है कि बीम जो है इनिशियली स्ट्रेट होनी चाहिए हमारी। ठीक है, बीम जो होनी हमारी क्या चाहिए, स्ट्रेट बीम होनी चाहिए इनिशियली, और उसमें मटेरियल जो होगा वो होमोजीनियस और आइसोट्रोपिक होगा, ठीक। और जो हमारा मटेरियल बीम के अंदर जितना भी मटेरियल होगा वो हमारा हुक्स लॉ को फॉलो करेगा। हुक्स लॉ मैंने बता रखा है stress directly proportional to strain, ठीक है। और मटेरियल ऑफ बीम के अंदर क्या आएगा कि उसमें जो लीनियर इलास्टिक सॉलिड होगा मटेरियल हमारा, और वहाँ पर कोई स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा। मतलब नो स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब है कि वहाँ पर स्ट्रेस जो है वो एक समान है, ऐसा नहीं है किसी भी पॉइंट पर जो है स्ट्रेस बढ़ रही है, ज़्यादा हो रही है, तो इसे ही हम क्या बोलते हैं, स्ट्रेस कंसंट्रेशन। अगर किसी भी पॉइंट पर स्ट्रेस हमारी बीम पर अलग अलग पॉइंट पर अगर बढ़ रही है या घट रही है तो इसे स्ट्रेस कंसंट्रेशन बोल देते हैं। लेकिन प्योर बेंडिंग के केस में क्या होगा कि हर तरफ स्ट्रेस समान होगी। और देखो कि हम इसमें क्या होगा, हम सेल्फ वेट कंसिडर नहीं करते कभी भी प्योर बेंडिंग में, बीम का सेल्फ वेट कभी भी कंसिडर नहीं करेंगे, ओके। और जो हमारे बीम के जो फाइबर्स हैं, ठीक, जो बीम के फाइबर्स हैं वो बेंडिंग और आफ्टर बेंडिंग के टाइम कैसे होने चाहिए, बिल्कुल प्लेन होने चाहिए, ठीक है, उनमें कोई डिफॉर्मेशन नहीं होगी। मान लो ये बीम है, जैसे ये बीम है, ठीक है, ये सॉरी ये बीम थी, ये इस पर हमने मूवमेंट लगाए, ठीक है, तो ये अब ऐसे करके बैंड हो जाएगी, लेकिन इसके जो फाइबर होंगे वो अब भी प्लेन होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि इन इन फाइबर में जो है डिफॉर्मेशन हो गई, ऐसे हो गए, ये ऐसे ही प्लेन होने चाहिए, शेप बदल जाए चाहे, लेकिन उनका क्या नहीं होना चाहिए, उनमें डिफॉर्मेशन नहीं आनी चाहिए, ओके। और अगला पॉइजन इफेक्ट जो है वो नेगलेक्ट रखेंगे हम इसमें, ठीक है। और यंग मॉडुलस जो होता है हमारा ई, ई की वैल्यू तो मैं बताया वो तो कांस्टेंट है, वो तो कंप्रेशन में भी सेम होगा और टेंशन में भी सेम होगा। बीम प्रिज्मेटिक होनी चाहिए हमारी, ओके। तो अब करते हैं, देखो ये कैसे होगा हमारा बेंडिंग इक्वेशन को कैसे सोल्व करेंगे। मान लो ये बीम है हमारी, प्लेन और स्ट्रेट बीम कंसीडर करी हमने एक, जैसा मैंने बताया था आपको, प्लेन स्ट्रेट बीम कंसीडर करी, उस पर हमने थोड़ी दूर चल के एक सेक्शन लिया ए बी सी डी, ये A B C D section लिया, और ये जो होगा ये इसकी, ये ये हमने इसकी एक्सेस ली बिल्कुल सिमेट्री, सिमेट्री में इसकी, ठीक है, बीच में से, यही हमारी क्या कहलाएगी, न्यूट्रल एक्सेस। ये जो है इसका सर्कल गोल गोल सा जो है ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, इसका क्रॉस सेक्शन है ये, इस बीम का, प्लेन बीम का, इस वाली का, इसका क्रॉस सेक्शन है। और ये क्या होगी, इसके बीच में, जस्ट बीच में इसकी होती है न्यूट्रल एक्सेस, ठीक है। और ये जो ई एफ है यहाँ, ये है न्यूट्रल प्लेन, जहाँ पर न्यूट्रल प्लेन का मतलब मैंने आपको पिछले उसमें बताया था थ्योरी में लिख के दिया था कि न्यूट्रल प्लेन क्या होता है, जहाँ पर कोई भी स्ट्रेस या किसी भी चीज़ का जो है हमें प्रभाव नहीं दिखता, वहाँ पर कोई भी स्ट्रेस नहीं होगी, ये ऐसे वो है। ऐसी ये क्या हुआ, इसका क्रॉस सेक्शन का न्यूट्रल एक्सिस हुआ, ठीक है, ओके। अब क्या होगा हमारा, ये सैगिंग में है मैंने बताया ये। अब इसकी भी देखते हैं हमारी क्या होगी, एक्स वाई और जेड डायरेक्शन कौन कौन सी है, एक्सिस कौन सी, एक्स एक्स एक्सिस तो ये है, और जेड कौन सी होगी, जेड इसके अलोंग होगी इधर की तरफ, ये ये जेड एक्सिस, वाई कहाँ होगी, ऊपर की तरफ, ठीक है। ये न्यूट्रल प्लेन होगा, ये सारी चीज़ मैंने आपको बताई। अब यहाँ से इसकी डिस्टेंस है, मान लो एक्स है यहाँ से इसकी डिस्टेंस, ठीक है, इस पॉइंट से यहाँ तक एक्स, और ये जो है मैंने ये जो स्ट्रिप लिया है इसकी डी एक्स है, ओके, ठीक है। अब ये बीम है, इसका ऊपर का सिरा होगा टेन कंप्रेशन में और इसका नीचे का टेंशन में। वो कैसे, ये मैंने लगा रहा हूँ मैं फोर्स, सॉरी मोमेंट लगा रहा हूँ साइडों से, तो जब मैं मोमेंट लगाऊंगा तो क्या होगा हमारा, मोमेंट लगाने पर ऊपर का सिरा जो होगा वो ऐसे मुड़ेगा। ये देखो, ये है ना, ये मैंने इधर से मोमेंट लगाया तो कुछ ऐसे हो गई बीम हमारी, ये मुड़ गई इधर देखो। तो ये जो होगा ये थोड़ा सा इसकी लेंथ में कमी होगी और इसकी लेंथ में बढ़ोतरी होगी। तो लेंथ में कमी क्या होता है, कंप्रेशन, ये दबेगा ना और ये बढ़ेगा तो ये क्या होगा, टेंशन होगा हमारा, ठीक है। अब इसकी एग्जामिनेशन करते हैं, इसकी ए बी सी डी की, इसे हमने नीचे बना लिया, नीचे ए बी सी डी, ठीक है, ये हुआ ए बी सी डी। अब क्या होगा हमारा, अब मैं यहाँ पर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन में एक बाई एक एक फाइबर ले लूँगा मैं नीचे, ये बाई डिस्टेंस पे, कहाँ से, सी से, ठीक है, यहाँ से न्यूट्रल एक्सिस से बाई डिस्टेंस पे एक ये लिया मैंने फाइबर। तो अब ये मैंने नीचे बना लिया, ये ये वाला portion A B C D का यहाँ नीचे बना लिया, A B C D E F, ये तो न्यूट्रल प्लेन है ई एफ। अब यहाँ रेडियस क्या होगी, यहाँ तो रेडियस इसकी जो है वो इन्फिनिटी है क्योंकि यहाँ कोई रेडियस नहीं आ रही है, ठीक है। और ये जी एच, जी एच क्या होगा, बाई डिस्टेंस पे एक फाइबर की वो है, ठीक, ओके। तो अब देखो क्या होगा, अब इस बीम को जो है अब देखते हैं हम, इस बीम में जो है हम कंप्रेशन जब लगा देंगे, सॉरी जब ये मूवमेंट लगा देंगे तो ये कुछ ऐसा होगी, ठीक है। अब देखो क्या बनता है, ठीक। अब देखो क्या क्या चीज़ें होती हैं यहाँ पर, ये देखो जब तुमने वो करा तो इसकी लेंथ में चेंज आएगा, ए डैश बी डैश हो जाएगा ये, ठीक है। जब आपने यहाँ मूवमेंट लगाया इसके दोनों तरफ तो ये तो ए डैश बी डैश हो जाएगा, ये ये क्या होगा, सी डैश ई डैश हो जाएगा, ये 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 सी और डी जो है ये ये क्या हो जाएगा, सी डैश और ई डैश हो जाएगा, डी डैश सॉरी, ठीक है। और ये इसमें ई और एफ है, ये ई एफ क्या है, न्यूट्रल प्लेन है, मैंने बताया न्यूट्रल प्लेन में कोई चेंज नहीं आएगा, तो ये क्या हो जाएगा, ई और एफ सेम ही रहेगा ये एज it is, ठीक। और ये वो जो है अगर ये जब ऐसा बन जाएगा हमारा आर्क टाइप का हुआ ये, तो यहाँ से क्या ले लूँगा मैं, इसकी रेडियस पता चल जाएगी मुझे, मैं मिला दूँगा ऊपर, ठीक है। ओके, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर हुआ इसका, ठीक। इससे आर डिस्टेंस हुई इसकी, इसकी न्यूट्रल प्लेन की, और इससे न्यूट्रल प्लेन से बाई डिस्टेंस पे जी डैश और एच डैश, ठीक है। ये डैश डैश इसके लिए लगाए क्योंकि इनकी लेंथ में चेंज हो गया अब कंप्रेशन और टेंशन की वजह से ये आया हमारे, ठीक है। अब क्या होगा, अब जब लेंथ में चेंज होता है तो मैंने बता रहा हूँ आपको स्ट्रेन आएगी, तो इसमें जो है बाई डिस्टेंस पे स्ट्रेन अकर होगी, उसकी वैल्यू मुझे निकालनी है। ई, ई की क्या होती है, ये इसकी लॉन्ग लेंथ में चेंज जब होगा तो वहाँ पर होती है लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, बताया मैंने आपको क्लास में। तो G dash H dash minus G H upon G H, ठीक है, जो मतलब फाइनल है हमारी, final strain minus initial strain upon initial strain. Final strain तो ये जी डैश एच डैश, और यहाँ पे क्या होगा, इनिशियल स्ट्रेन माइनस होगी और उसके अपॉन में फिर से इनिशियल स्ट्रेन, ये आया हमारा। अब ये देखो इन इसकी वैल्यू कैसे पता चलेगी। अब ई एफ मैंने आपको बता रखा है, ई एफ जो है वो जी एच के बराबर है, ठीक है, सेम डिस्टेंस के हैं ये, मतलब सेम इनकी वो है अभी फ़िलहाल जो ये थी बीम। और अगर यहाँ पे जो होगा इसमें क्या होगा, इसमें अब ये यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर आया तो एक फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा मैथमेटिक्स में, आर आर के equal to angle into radius, ठीक है। अब यहाँ पे मैं इसकी वैल्यू जब निकालूँगा तो एंगल कितना है हमारा, थीटा, ये थीटा लिया मैंने एंगल, और इसकी डिस्टेंस कितनी है यहाँ से लेके यहाँ तक कितनी है, आर, ये न्यूट्रल प्लेन तक, ई एफ तक, ठीक है, आर थीटा हुआ ये। अब जी डैश एच डैश निकालना है मुझे, जी डैश एच डैश कहाँ पे है, इसके नीचे है, तो R plus Y into theta हो जाएगा ये। अभी तक तो आर थीटा था ई एफ तक, जी जब G dash H dash plus Y भी हुआ तो ये प्लस वाई। अब ये हम इसमें जो है ये कर देंगे, इनकी वैल्यू रख देंगे। क्या तो क्या हुआ, जी एच की वैल्यू तो हमारी होगी आर थीटा और G dash H dash R plus Y theta, ये आ जाएगा हमारा। तो सबसे पहली चीज़ आई हमारी E is equal to Y upon R, ये पहली चीज़ आई। दूसरी चीज़ क्या होगी, दूसरी हम अजम्पशंस को लेकर चलेंगे, हुक्स लॉ लगाएँगे इसमें, स्ट्रेस प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन, ठीक है। Sigma is equal to E into Young modulus, ये ये आया हमारा फॉर्मूला, यानी कि strain is equal to stress upon Young modulus, ये आया। ये तो उसी से आता है यंग्स मॉडुलस से हमारा, ठीक है। अब ये ई की वैल्यू वाई अपॉन are यहाँ रख देंगे तो sigma upon Y is equal to E upon R, ये सेकंड इक्वेशन है हमारी, ठीक।
अब बेंडिंग स्ट्रेस क्या होती है हमारी, बेंडिंग स्ट्रेस होगी हमारी, बेंडिंग स्ट्रेस मान लो बीम है हमारी, तो बीम पर जो मोमेंट आएँगे हमारे उस मोमेंट के कारण बेंडिंग होगी। बेंडिंग के कारण जो उसमें जो बीम में स्ट्रेस डेवलप होगी वो क्या कहलाती है, बेंडिंग स्ट्रेस कहलाती है। ये सिग्मा बी सी और sigma B T. Sigma B C का मतलब कि वो कंप्रेशन में है वो पार्ट, मतलब वो दब रहा है, और ये टेंशन में जो फैलेगा सिग्मा बी टी, ठीक। सिग्मा बी मतलब बेंडिंग, यहाँ पे बेंडिंग स्ट्रेस की बात हो रही है, और ये सी यहाँ पे क्या हुआ, कंप्रेशन में है, ठीक। अब ऐसे ही हम इक्वेशन नंबर थर्ड से, इससे इक्वेशन थर्ड से हम सिग्मा बी की value E upon R into Y आएगी है, ठीक है। अब हमें वेरिएशन देखना है कि वेरिएशन देखना है हमें किसी भी बेंडिंग स्ट्रेस का, अगर लीनियर है तो at Y is equal to zero पे अगर हम निकालेंगे तो यहाँ पर सिग्मा बी की वैल्यू जीरो आएगी। ऐसे ही ये वेरी करती है, ये ऐसा डायग्राम बनता है हमारा बेंडिंग स्ट्रेस का। कंप्रेशन में ये इधर जाएगा और टेंशन में इधर जाएगा। ओके बच्चों, तो ये चीज़ हुई हमारी अभी। हम्म, अब ये देखिए, अब हमें क्या करना है, अब हमें दूसरी चीज़ निकालनी है, ठीक है। अभी हमने लिया अपना सेक्स क्रॉस सेक्शन जो था, ये क्रॉस सेक्शन लिया। अब मैं क्या कर रहा हूँ, एक बाई डिस्टेंस पे एक एरिया कंसीडर कर रहा हूँ, डी ए, एक स्ट्रिप ली मैंने, ठीक है। और यहाँ पे जो है वो डी पी जो है, डी पी इस पे, इस स्ट्रिप पे मान रहा हूँ मैं डी पी कुछ फोर्स लग रहे हैं, रेजिस्टिंग फोर्स आ रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। अगर मुझे फोर्स की वैल्यू निकालनी है तो रेजिस्टिंग फोर्स आ रहे हैं यहाँ, तो रेजिस्टिंग फोर्स क्या होता है, स्ट्रेस इंटू एरिया, ठीक है। स्ट्रेस क्या होता है बताया मैं, stress equal to force upon area. तो फोर्स निकालना है तो मुझे क्या होगा, स्ट्रेस इंटू एरिया। स्ट्रेस कितनी है, सिग्मा बी, ठीक है, और एरिया डी ए, ठीक। तो डी पी बराबर E upon R into D A, okay. ये सिग्मा बी जो है हमारा वो वही वाली वैल्यू जो हमने निकाली थी पहले, ओके। सॉरी ये बाई है, अब आप भाई भी आएगा, ठीक। अब क्या होगा हमारा, अब यहाँ पे मुझे, अब जब ये फोर्स आया है, जाहिर सी बात है यहाँ फोर्स आया, अब यहाँ पे कुछ जो है इस फोर्स के कारण एक मोमेंट भी लग रहा होगा और ये बीम पर लग रहा होगा मोमेंट बेंडिंग में, ठीक है। अब जब मोमेंट लगेगा तो बीम क्या करेगी, उस पर एक रेजिस्टिंग मोमेंट लगाने की कोशिश करेगी, ठीक है, जो उसे कवर अप करेगी डिफॉर्मेशन से, ठीक है। एक रेजिस्टिंग मोमेंट लगेगा, वो कहाँ पर लगेगा, रेजिस्टिंग मोमेंट लगेगा हमेशा वाई एक्सिस की तरफ, ओके। रेजिस्टिंग मोमेंट्स आएगा कुछ ऊपर की तरफ आएगा रेजिस्टिंग मोमेंट, ठीक। ये देखो कि ये बीम है मान लो हमारी, इस पे जो है अभी कंप्रेशन लग रहा है ये, और यहाँ पर टेंशन लग रहा है। अब इनके कारण जो है बीम में मोमेंट आएगा, बैंड होगी बीम, तो उस बैंड होने से बचने के लिए मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस कंसीडर करना पड़ेगा, ये जो होगा, जो उसे सेव करेगी। ये होता है M O R M O R या एम आर ये इसकी वैल्यू में निकालनी है मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस हमारा कितना हो, ये हमें क्वेश्चन में पूछेगा। ठीक तो अब मैंने आपको बता रखा है रेस्टिंग मोमेंट ऑन एलिमेंट क्या हुआ हमारा D M is equal to D P into Y. अब देख लो ये है, ये बीम है, अगर मैं इस पर क्या निकालूँ, मोमेंट निकालूँ, तो मोमेंट क्या होता है, force into distance, perpendicular distance. यहाँ पे मुझे क्या निकालना है, मोमेंट निकालना। तो इस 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 पे फोर्स क्या लग रहा है, मैंने आपको बता डी पी और डिस्टेंस कितनी है बाई, तो डी पी इंटू बाई, ये मोमेंट आया ना। अब निकालने के लिए क्या करूँगा मैं, इसे इंटीग्रेट कर दूंगा। इंटीग्रेट करा ये, तो डी पी की वैल्यू मुझे पता है ये Y into Y D A, E upon R constant है, बाहर आया Y square into D A हुआ। अभी क्या हुआ, E upon R into Y square D A, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये ये पार्ट, ये वाला पॉइंट आपको इस अप्लाइड मैकेनिक्स में बताया है नहीं मैंने, अप्लाइड मैकेनिक्स में मोमेंट ऑफ इनर्शिया चैप्टर में बताया मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है किसी भी सेक्शन में, वो क्या होता है, इंटीग्रेशन होता है वाई स्क्वायर डी ए। ठीक है, डिस्टेंस का ये आपको जब मैंने सारी चीज़ें बताई थी, कोई स्ट्रिप हो, एक स्ट्रिप कंसीडर करता था, उसकी जो डिस्टेंस होती बाई होती थी, उसका उसका जब मैं स्क्वायर करता था फिर उसे इंटीग्रेट करता था, तब मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बराबर होता था वो। ये I N is equal to, सारी चीज़ें आपको रिकॉल करनी पड़ेंगी ये अप्लाइड मैकेनिक्स से ये हुआ। तो ये आया, अब ये इसकी जगह I N A लिख दूंगा तो मैं यहाँ पे क्या हुआ, एम अपॉन आई बराबर ई अपॉन आर. ओके, ये चीज़ हमारी बनी। और इस, अब इन इक्वेशंस को बराबर रख के हमारी लास्ट में ये आती है एम अपॉन आई बराबर sigma upon Y into E upon R. ये देखो, ये sigma upon Y E upon R के बराबर था, ठीक है, और एम अपॉन आई भी ई अपॉन आर के बराबर है। तो ये हमारी इक्वेशन आई, इसे ही बोलते हैं हम बेंडिंग इक्वेशन। यही है हमारी Theory of Bending. Okay, तो ये था हमारा, thank you.